इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक PAN card के लिए हमें ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है। PAN card को बनाने का जो प्रोसेस है उसमें कुछ चेंजेस आए हैं। अब आप नए प्रोसेस में किस तरीके से पेपरलेस प्रोसेस से अपना जो PAN card है वो ऑनलाइन बना सकते हो, जिसमें कि आप अपने PAN card पर अपनी मर्जी की जो फोटो है वो लगा पाओगे, अपने सिग्नेचर को अपलोड करके अपना पैन बना सकोगे और आपका जो PAN card है विद इन सेवन डेज के अंदर आपके घर के पते पर पोस्ट के माध्यम से आ जाएगा। तो सबसे पहले तो मैंने आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है जिसपे आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने टिन एनएसडीएल की जो PAN card की वेबसाइट है वो आ जाएगी।
अब पेज का जो इंटरफेस है आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का आएगा, जिसमें कि हम एक नया PAN card बना रहे हैं, जिसके लिए अप्लाई ऑनलाइन के ऑप्शन पे ही क्लिक रहने देना है। देन यहाँ पर आप सभी को एप्लीकेशन टाइप का जो है ऑप्शन दिया गया है जिसको सेलेक्ट करना है, जिसमें कि अगर आप अपना खुद का PAN card बना रहे हो तो यहाँ पर new PAN Indian citizen form number 49 वाला जो ऑप्शन है इसे सेलेक्ट करना है और कैटेगरी के सेक्शन में इंडिविजुअल का जो ऑप्शन है इस पे क्लिक करना है। देन यहाँ पर टाइटल के सेक्शन में आना है, श्री श्रीमती कुमारी जो भी नाम के आगे आपके टाइटल लगता है उसको आपको चूज करना है। इसके बाद में पेज में नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर आप सभी को अब अपना जो नेम है वो फिल करना है। अब नेम को फिल करने के लिए यहाँ पर अलग-अलग बॉक्स दिए गए हैं, जिसमें कि लास्ट नेम सबसे पहले यहाँ पर फिल करना है, फर्स्ट नेम यहाँ पर फिल करना है, मिडिल नेम यहाँ पर आपको फिल करना है। अब यहाँ पर नेम को फिल करते समय आप सभी कोई भी परेशानी ना हो, इसके लिए मैंने यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट दिखा रखा है, इसमें आप देख करके उस तरीके से आप नेम को फिल कर सकते हो। बाकी अगर आपके नेम में दो ही नेम है, जैसे कि आपका नाम राम कुमार है तो आपको राम जो है यहाँ पर फर्स्ट नेम के सेक्शन में फिल करना है और लास्ट नेम जो होगा वो आपका कुमार या फिर, अ, सर नेम अगर आपका है तो वो यहाँ पर इसी सेक्शन में आपको फिल करना है। बाकी अगर आपके तीन नेम है तो यहाँ पर आपको अलग-अलग बॉक्सेस में फिल करना है। इसके बाद में डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर आपको फिल कर देना है और अपनी जो ईमेल आईडी है यहाँ पर आपको फिल करना है, मोबाइल नंबर फिल करोगे, टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करने के लिए इस आइकन पे क्लिक कर देना है और जो कैप्चा कोड यहाँ पर दिखाया गया है ये अगर कैपिटल है या फिर स्मॉल है इसको सेम ही इस बॉक्स में फिल करना है। देन आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर हमारे सामने थैंक यू का जो मैसेज है वो आ चुका है। PAN card को बनाने के लिए जो टोकन नंबर की ज़रूरत होती है वो यहाँ पर जनरेट होकर के आ चुका है। तो सबसे पहले तो ये जो टोकन नंबर है हमें अपने पास में नोट करके रख लेना है। इसके बाद में अब आपको एप्लीकेशन में बढ़ना है। ध्यान रखना है कि 30 दिनों के अंदर ही बताया जाता है कि आपका जो ये एप्लीकेशन है कंप्लीट करना, नहीं तो ये एक्सपायर हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लाइव ही करने वाले हैं तो कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आप सभी के सामने अगला जो पेज आता है जहां पर आप देखोगे PAN card को बनाने का सबसे पहले तो मोड पूछा जाता है कि किस मोड से आप बनाना चाहते हो। आज की डेट पे तीन मोड हैं जिससे आप PAN card को बना सकते हो। पहला है ई के वाई सी, जिसमें कि आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने की ज़रूरत नहीं होगी, लेकिन इसका डिसएडवांटेज ये है कि इसके अंदर आपके PAN card पर जो फोटो आती है वो आधार में जो आपकी फोटो है, सिग्नेचर आप खुद से अपलोड नहीं कर पाओगे, तो इसलिए मैं ये रिकमेंड नहीं करूंगा। यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन दिया गया है Submitted scanned images through e sign, इस ऑप्शन पे ही आपको सेलेक्ट करना है। इसके थ्रू आप अपना जो फोटो है वो अपलोड कर पाओगे अपनी मर्जी का, इसी के साथ में अपने जो सिग्नेचर है वो भी लगा पाओगे, जिससे कि हर जगह पे आपका जो पैन है वो काम आएगा। तो हम इसी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। पेज में नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर फिजिकल PAN card की जरूरत है, बिल्कुल यस के ऑप्शन पे ही क्लिक रहने देना है। अपने आधार कार्ड के लास्ट के जो फोर डिजिट है यहाँ पर आपको इस बॉक्स में फिल करना है। Then अपना जो नेम है जैसा कि आपके आधार पे है उसी तरीके से यहाँ पर फिल करना है। नीचे की तरफ आपका जो एप्लीकेंट का नेम है वो आपने जो रजिस्ट्रेशन पेज पे इंफॉर्मेशन फिल की थी सारी की सारी यहाँ पर आ चुकी है। आपको यहाँ पर मेल फीमेल जो भी जेंडर है सेलेक्ट करना है और यहाँ पर नो एनी अदर नेम के ऑप्शन में अगर आपका कोई दूसरा भी नेम है, मोस्टली लोगों का नहीं होगा, तो इस पर नो के ऑप्शन पे ही क्लिक रहने देना है। इसके बाद में आप सभी को डिटेल ऑफ पेरेंट के सेक्शन में आना है। यहाँ पर सबसे पहले तो सिलेक्शन का ऑप्शन मिलता है कि आप अपने PAN card पर माँ का नाम अगर प्रिंट चाहते हो, अगर आप सिंगल पेरेंट हो तो यहाँ पर उस केस में आप यस क्लिक करोगे। तो यहाँ पर उस केस में आप यस के ऑप्शन पे क्लिक करके केवल मदर का जो नेम है वो फिल कर सकते हो, बाकी सारे लोगों को इस ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना है। यहाँ पर आपको फादर का जो नेम है जिस तरीके से आपने अपना नेम फिल किया है, लास्ट नेम पहले आपको फिल करना है, फर्स्ट नेम यहाँ पर ये जो सेंटर में बॉक्स दिया है इसमें फिल करना है और मिडिल नेम कुछ भी है तो आपको फिल करना है। इसके बाद में आप सभी को मदर का जो नेम है वो भी आपको फिल कर लेना है। हालांकि ये जो नेम है ऑप्शनल है, अगर आप नहीं फिल करना चाहते हो तो आप स्किप भी कर सकते हो। इसके बाद में यहाँ पर पूछा जाता है कि आप अपने PAN card पर फादर का या फिर मदर का किसका नेम प्रिंट चाहते हो, तो फादर का चाहते हैं, इस पर टिक रहने देंगे। Then हम नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे मैंने नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो नेक्स्ट पेज पर सबसे पहले तो सोर्स ऑफ इनकम पूछा जाता है। तो यहाँ पर आपकी जो इनकम का जो भी सोर्स है, अगर सैलरी से इनकम होती है या फिर आपके बिजनेस से इनकम है या फिर आपकी हाउस एंड प्रॉपर्टी से इनकम है, अगर आपकी कोई भी इनकम नहीं है तो नो इनकम का भी ऑप्शन दिया गया है। तो जो भी आप पे लागू होता है, जैसे कि स्टूडेंट का PAN card हम बना रहे हैं, नो इनकम है तो हम यहाँ पर नो इनकम के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो डिटेल्स हैं उनको हम सेव के ऑप्शन पे क्लिक करके सेव कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन पूछा जाता है, तो ये जो एड्रेस है आप कौन सा रखना चाहते हो, ऑफिस का या घर का, तो घर का रखना चाहते हैं, रेसिडेंस का जो ऑप्शन है वो सेलेक्ट रहने देंगे। Then यहाँ पर अपने घर का जो पता है, सबसे पहले तो हाउस एंड बिल्डिंग नेम अगर आपका है, अगर ग्रामीण क्षेत्र से तो अपने गाँव का नाम ही आप फिल कर सकते हो, यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में जो भी बिल्डिंग का नाम है, अगर शहरी क्षेत्र से हो या फिर ग्रामीण क्षेत्र से हो तो विलेज का जो नेम है वो आपको फिल करना है। पोस्ट ऑफिस यहाँ पर आप फिल करोगे। यहाँ पर आपको अपनी जो तहसील है सब डिवीजन के सेक्शन में फिल करना है। यहाँ पर टाउन सिटी के सेक्शन में अपने डिस्ट्रिक्ट का जो नेम है आपको फिल कर देना है। कंट्री नेम यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट का जो नेम है वो इस लिस्ट में से आपको पिक कर लेना है। Then आपको अपना जो पिन कोड है यहाँ पर फिल कर देना है। जिप कोड का ऑप्शन ऐसे ही छोड़ देना है। ऑफिस का जो एड्रेस है ये मेरे केस में अप्लीकेबल नहीं है तो इसे हम ऐसे ही ब्लैंक छोड़ देंगे। Then आपको telephone number and email ID के सेक्शन में आना है। यहाँ पर सबसे पहले तो आपको अपना जो कंट्री कोड है वो सेलेक्ट करना है, जैसे कि India. बेसिक फोन नंबर आपके पास होगा नहीं तो यहाँ पर एसटीडी कोड का जो ऑप्शन है उसको ब्लैंक छोड़ देना है।
यहाँ पर मोबाइल नंबर के सेक्शन में अपना जो फ़ोन नंबर है वो फिल कर देना है। अपनी जो जीमेल आईडी है वो यहाँ पर आपको फिल करना है। अब नीचे की तरफ आपको रिप्रेजेंटेटिव एसेस का भी ऑप्शन मिलता है, जिसमें कि अगर ये जो PAN card है आप किसी माइनर का बना रहे हो, उसकी जो एज है 18 साल से अगर कम है तो उस केस में आपको एक गवाह देना होता है, तो वो आप यस के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर डिटेल्स ऐड कर सकते हो। मेरे केस में ये अप्लीकेबल नहीं है तो हम नो ही रहने देंगे, नेक्स्ट करेंगे। अब हमारे सामने नेक्स्ट जो पेज आता है जिसमें कि PAN card में हमें जो एओ कोड, एरिया कोड हमें फिल करने की ज़रूरत होती है, यहाँ पर हमें वो डिटेल्स फिल करना होगा, जिसमें कि अगर आपको ये जो डिटेल्स हैं नहीं पता है, अब मोस्टली लोगों को इसकी रोज़ ज़रूरत तो लगती नहीं है, तो यहाँ पर आपको इंडियन सिटीजन का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है, तो यहाँ पर डिटेल्स को आपको फेच करने का ऑप्शन मिल जाएगा। इसके बाद में अपनी जो स्टेट है आप सेलेक्ट करोगे, जिस भी आप शहर से हो आपको सेलेक्ट करना है। Then आपको यहाँ पर फेच के ऑप्शन पे क्लिक करना है। Then आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हमारे सामने अब डॉक्यूमेंट को अपलोड करने का जो पेज है वो आ चुका है, जिसमें कि PAN card में आपको प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी और एड्रेस, इसी के साथ में डेट ऑफ बर्थ प्रूफ भी अपलोड करने की जरूरत होती है, जिसमें कि आप प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर बहुत सारे डॉक्यूमेंट आपको दिए गए हैं, जैसे कि driving licence, passport, arm licence. तो यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास मौजूद है पूरी ही लिस्ट आपको मैंने दिखा दिया है, आपको वो डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेना है। इसी के साथ में एड्रेस प्रूफ में भी कौन-कौन से डॉक्यूमेंट दे सकते हो, यहाँ पर लिस्ट दी गई है। तो मेरे केस में जैसे कि आधार ही मेरे पास में है तो इसी को हम सेलेक्ट कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में भी आपको अलग-अलग टाइप के डॉक्यूमेंट दिखाए गए हैं, जैसे कि बर्थ सर्टिफिकेट है, हाई स्कूल की मार्कशीट अगर आपके पास में है तो आप दे सकते हो, नहीं है तो आधार आज की डेट में सबसे अच्छा है, हर जगह लग जाता है, तो हम आधार ही सेलेक्ट कर लेंगे। डिक्लेरेशन के सेक्शन में आना है, यहाँ पर आपको हिमसेल्फ का जो ऑप्शन है वो सेलेक्ट करना है। अगर आप एडल्ट हो, अगर माइनर हो तो उस केस में रिप्रेजेंटेटिव का जो ऑप्शन है उसको टिक करना होगा। Then place के सेक्शन में आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का जो नेम है वो फिल कर देना है। नीचे की तरफ आपको आना है तो अब आप देखोगे कि यहाँ पर फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करने का जो पेज है वो यहाँ पर आ चुका है, जिसमें कि हम अपनी मर्जी की जो फोटो अपने PAN card पे लगाना चाहते हैं, यहाँ पर हमें पासपोर्ट साइज की जो फोटो है अपलोड करना है। तो यहाँ पर इसी तरीके से सिग्नेचर को भी हम स्कैन करके अपलोड कर लेंगे। इसके बाद में अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के सेक्शन में आना है। अब यहाँ पर आपने जो डॉक्यूमेंट ऊपर सिलेक्शन किए हैं, जैसे कि मैंने आधार ही सेलेक्ट किया है तो मुझे आधार की जो कॉपी है वो भी अपलोड करने की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर जहाँ पर भी हमने आधार कार्ड को रखा है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। Then यहाँ पर अपलोड के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो आधार है वो अपलोड हो चुका है। इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर सबमिट का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करके आपको सबमिट कर देना है। अब जैसे हमने सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो अगला जो पेज आता है जहां पर आप देखोगे कि जितनी भी इंफॉर्मेशन आपने फिल की है एक बार सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको दिखाई जाती है। अब यहाँ पर इस पेज को नीचे की तरफ लेकर के आना है और सारी डिटेल्स आपको सही लगती हैं तो आपको प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो इतना करते ही अब आप देखोगे कि हमारे सामने पेमेंट गेटवे का जो ऑप्शन है वो आ चुका है।
जिसमें कि इस PAN card को बनाने के लिए जो 107 रुपीज़ का जो फीस का पेमेंट करना है वो पेमेंट हम पेटीएम या फिर बिलडेस्क के माध्यम से कर सकते हैं। तो कोई भी एक पेमेंट गेटवे को आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि हम बिलडेस्क का जो ऑप्शन है वो हमने सेलेक्ट किया है। नीचे की तरफ आपको बताया गया है कितना पेमेंट आपको करना होगा। पेज में नीचे की तरफ आना है, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then proceed to payment के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर पे कंफर्म के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। अब हमारे सामने पेमेंट गेटवे आ चुका है, जहां पर हम credit card, debit card, net banking, UPI या फिर क्यूआर कोड के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। तो जो भी मोड से आप पेमेंट करना चाहते हैं सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि हम गूगल पे से पेमेंट करना चाहते हैं तो क्यूआर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ये जो क्यूआर कोड आया है इसको हमें स्कैन करना है और यहाँ पर हमारा जो पेमेंट है आप देखोगे कि सक्सेसफुली हो चुका है। पेमेंट होने के बाद में ये जो पेज है ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट होता है और आप सभी के सामने पेमेंट सक्सेस का जो पेज आएगा, साथ ही में रेफरेंस नंबर यहाँ पर आपको दिख जाएगा। अब यहाँ पर आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब नेक्स्ट जो पेज आता है जहां पर आप सभी को PAN card की ये जो एप्लीकेशन है इसको ऑथेंटिकेशन करने की ज़रूरत होगी। अब यहाँ पर ये जो ऑथेंटिकेशन है आधार के थ्रू आप ऑनलाइन ही कर सकते हो, जिसमें कि आपको फिजिकल जो डॉक्यूमेंट भेजने की ज़रूरत होती है। जब भी आप PAN card को बनाते हो, पहले लोग बनाते थे, इन्हें पता है कि पोस्ट के माध्यम से डॉक्यूमेंट भेजना पड़ता था, तो यहाँ पर स्किप हो जाएगा अगर आप लोग ऑथेंटिकेशन ऑनलाइन कर लोगे तो। यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, then authenticate के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और ओटीपी ऑथेंटिकेशन हमें इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। Then हमारे आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा जिसको यहाँ पर फिल करना है। Then आपको सबमिट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब हमारे सामने ई साइन का जो पेज है वो आ चुका है, तो इसी ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। Then यहाँ पर टर्म एंड कंडीशंस को आपको एक्सेप्ट करने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर अपना जो आधार नंबर है 12 डिजिट का उसको हम फिल करेंगे। Then यहाँ पर सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर ये जो केवाईसी है इसको करने के लिए आपके फोन पर एक ओटीपी आएगा जिसको आप फिल करोगे। वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर हमारी जो केवाईसी है वो सक्सेसफुली हो चुकी है। जैसे कि आप देखोगे कि ये जो पेज है केवाईसी होकर के ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट हो जाता है और आप सभी के सामने PAN card को अप्लाई करने की जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप है वो जनरेट होकर के आ जाती है। अभी जो स्लिप है ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड है, जिसके लिए हमें यहाँ पर बताया गया कि अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है D D M M Y Y कुछ इस तरीके से विदाउट सिंबल के हमें फिल करना है। फिल किया है, जैसे कि आप देखोगे कि एप्लीकेशन को हमने जो भी इंफॉर्मेशन फिल किया था वो प्रॉपर इस पीडीएफ फाइल में आ चुकी है। इसी के साथ में इस एप्लीकेशन में हमें अपना जो एप्लीकेशन नंबर है वो भी यहाँ पर दिखाया गया है। नीचे की तरफ आओगे तो आपने जो भी डॉक्यूमेंट दिए हैं वो डॉक्यूमेंट भी यहाँ पर अटैच्ड हैं, यानी कि अब ये जो एप्लीकेशन है पूरी तरीके से सबमिट हो चुकी है। अब हमें PAN card को बनाने के लिए कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। फ्यू डेज का हमें वेट करना है।
एप्लीकेशन गवर्नमेंट की तरफ से वेरीफाई की जाएगी, जिसके बाद में आपका जो PAN card है वो जनरेट हो जाएगा, जिसका जो नोटिफिकेशन है आपको एसएमएस के थ्रू, साथ ही में आपको ईमेल पर मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप अपना जो पैन है वो डाउनलोड कर सकते हो और कहीं पर भी ज़रूरत है तो उसे आप प्रिंट करके लगा सकते हो। बाकी आपका जो फिजिकल कार्ड घर पर भेजा जाएगा, जो करीब फिफ्टीन डेज़ के अंदर ही आपको मिल जाता है, उसको भी आप जैसे वो भी आपको जैसे डिस्पैच होगा उसका जो ट्रैकिंग नंबर है आपके मोबाइल फ़ोन पर आ जाएगा, जिसके थ्रू उसकी जो लोकेशन है आप ट्रैक कर पाओगे। बाकी अगर आपको PAN card की जो कॉपी है उसको डाउनलोड करना है तो उसका वीडियो मैंने पहले ही बना रखा है, तो उसको देख करके आप अपना जो पैन है उसकी ई कॉपी को ऑनलाइन ही डाउनलोड कर सकते हो।
तो इस तरीके से आप सभी लोग अपना जो PAN card है वो ऑनलाइन ही बना सकते हो। अब PAN card से रिलेटेड कोई भी आप सभी के मन में सवाल है, कुछ भी आपको डाउट है, कोई प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके आप बता सकते हो। और PAN card को बनाने के अलावा करेक्शन अगर आपको करना है या फिर कोई अन्य टॉपिक पर आपको वीडियो देखना है, PAN card को प्रिंट करके घर के पते पर कैसे मंगाना है, वो सारे टॉपिक मैंने पहले ही कवर रखे हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उन सारे वीडियोज़ का लिंक दे दूंगा, जिस पर क्लिक करके आप हमारे वो वीडियो देख सकते हो। और हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।